नमस्कार दोस्तों, आ गया हूँ मैं rajan verma वर्मा अपने YouTube channel ABC classes पर। दोस्तों, आज पढ़ाने से पहले मैं बस थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ आपसे। बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो बहुत जगह पढ़ रहे होंगे, बहुत अच्छा पढ़ रहे होंगे, लेकिन मैं बस इतना कहना चाहता हूँ ना, आपने कभी सॉल्व पेपर किया हो, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किया हो, उसको सॉल्व करते समय आपके दिमाग में क्या चलता है, आप कितना शॉर्ट ट्रिक यूज़ कर लेते हैं। जब भी आप पेपर देंगे आप हमेशा बेसिक से ही करेंगे, क्योंकि प्रेशर होता है। कुछ क्वेश्चन में आप शॉर्ट ट्रिक हमेशा यूज़ कर लेंगे, कोई बात नहीं है, लेकिन आपको बेसिक्स आना बहुत ज़रूरी है। बिना बेसिक्स के आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शॉर्ट ट्रिक्स हर जगह नहीं लगते हैं। इसलिए मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों को बेसिक्स से पढ़ाऊं और मैं अपनी पूरी ईमानदारी से आपको पढ़ा रहा हूं और आगे पढ़ाता रहूँगा, ठीक है। और जिनको ईमानदारी से पढ़ना है, जिनको सिलेक्शन लेना है, जो बिल्कुल पेशेंस के साथ मेरी क्लास को अटेंड कर सकते हैं, वो भरोसा रखे, मैं उनके ग्रुप डी के एग्ज़ाम से पहले सिलेबस ख़त्म करा दूंगा, रिवीजन भी करा दूंगा और कुछ प्रैक्टिस पेपर भी सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तो वो सारे बच्चे जुड़ जाएं, मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें, जो ईमानदारी से पढ़ना चाहते हैं, बेसिक से सीखना चाहते हैं, ठीक है। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन है, एक संख्या का 12.5% 80 है, तो उस संख्या का 62.5% क्या होगा। अब तो ये क्वेश्चन बहुत कठिन लग रहा होगा आप लोगों को, है ना, लेकिन जो मेरी पहली क्लास जिसने अटेंड की होगी, जिसने मेरा वीडियो देखा होगा, उसको शायद कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा ये क्वेश्चन। जिनको नहीं पता, ये एक लाइन का क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा, बच्चा कहेगा यार गुणा भाग करना हमको आता है, मैं इसको ज़रूर करूँगा, ठीक है। वो ज़रूर करेगा तो कैसे करेगा? एक संख्या, वो कहेगा कि एक संख्या x है का 12.5% 80 है, ठीक है, इतनी बात तो समझ में आ गई, ये तो सब कर लेंगे। तो उस संख्या का बासठ, मतलब इसी संख्या का, ये जो x है उसका 62.5% क्या होगा, ठीक है। अब वो क्या कर सकता है, वो यही करेगा जो बेसिक जानता है। मैं भी बिल्कुल बेसिक ही बता रहा हूँ, लेकिन कुछ तरीका भी होता है। ये ऐसे हटाएगा, नीचे 100 आएगा, ये पॉइंट हटाएगा, 0 आएगा, ये 80 आएगा, फिर 25 चौक सौ, पच्चीस पच्चीस, ठीक है। फिर यहाँ से क्या हो जाएगा, फाइव एक्स बराबर हो जाएगा eighty into forty upon five, और ये हो गया आपका आंसर आ गया, ठीक है। आ, अभी नहीं आया ये x, हाँ फाइव यहाँ आ गया, आपका x बराबर इतना आ गया। अब बोल रहा है उसी संख्या का, कौन, x का, x कितना है 640, इसका बासठ दशमलव पाँच परसेंट क्या होगा। अब इसका आप ऐसे निकालो बैठ के, पाँच परसेंट क्या होगा, तो आप कहोगे 640 गुणे बासठ, ये हम इसको एक हज़ार लिख लेंगे, यहाँ से दशमलव हटाएंगे, नीचे जीरो आ जाएगा। फिर अब वही कहानी, पच्चीस से काटेंगे तो ये पच्चीस बार में जाएगा, ठीक है, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस चौक सौ, ये चालीस हो गया, ठीक है, ये जीरो कट गया, ये क्या कटेगा, सोलह चौक चौंसठ, कितना आ गया, सोलह गुणे पच्चीस, ठीक है। अब इसको गुणा करेंगे, आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। अब बच्चा ये करेगा, उसको कितना समय लग जाएगा, मेरे हिसाब से एक मिनट लग जाएगा या डेढ़ मिनट भी लग सकता है, है ना। हाँ ये है कि वो आंसर निकाल के रख देगा, लेकिन मैंने जो आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था उसका यूज़ करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन उससे कैसे बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है एक संख्या का बारह दशमलव पाँच परसेंट, हम जानते हैं क्या एक बटे आठ किसके बराबर होता है, बारह दशमलव पाँच परसेंट के बराबर होता है, जानते हैं। तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, एक बटे आठ लिख सकते हैं। मैंने कल बताया था। बराबर किसके है, अस्सी के। एक्स बराबर कितना आ गया, सिक्स फोर्टी आ गया, आ गया ना। अब कैसे आ गया ये आपको याद था, मैंने क्या कहा था, percentage में कुछ चीज़ों को मैं बोलूँगा उसको रट लीजिए। ऐसे क्वेश्चन आते हैं और ये इसीलिए आते हैं कि आप एग्जाम में अपना समय बर्बाद करें और बाकी जो और इजी क्वेश्चन है उसको आप अटेम्प्ट ही ना कर पाओ। तो उस संख्या का अब मतलब वही सिक्स फोर्टी का सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, बासठ दशमलव पाँच परसेंट कितना हो गया, तो मैंने क्या कहा था, बा ये वन बाई एट किसका है, बारह दशमलव पाँच का है, बारह दूनी चौबीस, ये बारह पच्चीस साठ, तो ये क्या होगा, पाँच बटे आठ का है। मतलब अगर इसमें गुणा कर दूं पाँच बटे आठ और इधर भी पाँच का गुणा कर दें, पाँच का गुणा करेंगे तो यही आएगा। तो हम बासठ दशमलव पाँच की जगह क्या लिख सकते हैं, पाँच बटे आठ लिख सकते हैं।
आठ अठाई चौंसठ, अस्सी गुणे पाँच, आठ पंच चालीस और एक जीरो, कितना आ गया? चार सौ आपका आंसर आ गया। और आप देख पा रहे होंगे कि कितने इजी तरीके से आ गया है ना, बहुत ही इजी तरीके से आ गया है। इसलिए अभी मैं कुछ चीज़ों को और आपको बताऊंगा याद करने के लिए, कुछ चीज़ें और ऐसी हैं जिनको आपको डायरेक्ट वैल्यू याद करनी पड़ेगी, है ना। अच्छा, उसको आप ट्राई करिए कैसे होगा, थोड़ा सा मैं आप कैसे दिमाग लगाएंगे, मैंने शायद इसमें भी कल कुछ बताया था। ये क्वेश्चन भी ऐसा है कि एग्ज़ाम में आ तो बच्चा देख के छोड़ ही देगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा उसको दशमलव से डर लगता है। अरे यार दशमलव आ गया, गुणा भाग, अब तो बहुत टाइम लगने वाला है। लेकिन एक्चुअली ये क्वेश्चन जिनको आता है ना वो बहुत ही आसान आसान तरीके से कर लेते हैं। देखिएगा फोर एट्टी इंटू, अब वो नॉर्मल कैसे आप करेंगे वो सबको पता है, गुणा भाग वैसे तो बहुत टाइम लगने वाला है। इसको हम लिख सकते हैं पाँच बटा छः प्लस फोर ट्वेंटी, इसको हम लिख सकते हैं दो बटा सात। कैसे, तो अभी मैं बताता हूँ। इसको हमने बताया था एक बटे सात की वैल्यू क्या होती है, चौदह दशमलव दो आठ होती है, और ये क्या है अट्ठाईस दशमलव पाँच सात, मतलब इसमें दो का गुणा कर दें तो ये क्या हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच सात हो जाएगा। तो इधर भी दो का गुणा कर दें, मतलब दो बटे सात किसके बराबर, ये अट्ठाईस दशमलव पाँच सात किसके बराबर है, दो बटे सात के बराबर है ये, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ये कर दिया। पाँच बटे छः कैसे आया, वो कुछ चीज़ें हैं उसको अभी मैं करा दूंगा, वो आप देख लीजिएगा, पाँच छः चीज़ें हैं। तो यहाँ से क्या हो गया, ठीक है, और ये कितना हो गया आठ पंच चालीस और जीरो चार सौ प्लस सात छंग बयालीस और छः दूनी बारह, एक सौ बीस, जीरो दो और पाँच। क्या सच में इतना आसान था ये? मतलब इतना आसान था कि आप वैल्यू याद करके बस चुटकियों में आपने वो क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो अभी भी मैं फिर से कह रहा हूँ, वो वैल्यूज़ को आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। आइए अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चुनाव पर आधारित है। नॉर्मली जो मैं बताने जा रहा हूँ इसी पैटर्न पे सारे क्वेश्चन आते हैं, और कोई क्वेश्चन आपको अलग मिले तो ट्राई करिएगा, और नहीं आएगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। एक चुनाव में सत्तर वोट अवैध हो गए, एक उम्मीदवार ने वैध मतों का साठ परसेंट वोट पाकर 200 वोट से चुनाव जीत गया, तो चुनाव में कुल कितने वोट डाले गए? सबसे पहले कुछ बातें समझ लेते हैं कि जो चुनाव में जीत और हार होती है वो केवल वैध मतों पर होता है। जो अवैध हो जाते हैं उसकी काउंटिंग जीत और हार के मतों में नहीं होता है, ठीक है। तो जो सत्तर वोट अवैध हो गए हैं, सत्तर वोट, उससे तो मतलब ही नहीं है।
सत्तर वोट आपके अवैध हो गए हैं। अभी इसको आप यहीं किनारे छोड़ दो, ठीक है। अब कह रहा है कि पहला जो उम्मीदवार है, फर्स्ट कैंडिडेट जो है, ठीक है, उम्मीदवार को कैंडिडेट कहते हैं, वो साठ परसेंट वोट पाया और 200 वोट से चुनाव जीत गया। अच्छा, जो सेकंड होगा तो वो कितना वोट पाया होगा? सौ परसेंट होता है भाई, तो अगर पहला साठ परसेंट पा गया तो हम जानते हैं दूसरा कितना पाया होगा, चालीस परसेंट पाया होगा, तभी तो वो हारा है। अब ये क्या हुआ है, जो साठ परसेंट पाया है और जो चालीस परसेंट पाया है, ये दो सौ वोट से जीत गया है, ठीक है। हम अगर मान लेते हैं कि जो एक हज़ार यहाँ पे आप पहले ऐसे मान लो, हमेशा एक हज़ार मान लो, बस ये समझाने के लिए बता रहा हूँ, इसका कोई मतलब नहीं है, समझाने के लिए बता रहा हूँ। आपने मान लिया कि एक हज़ार वोट था, मतलब एक हज़ार वोट है और ये 200 वोट से जीत गया, तो मतलब ये 1200 वोट पाया, ठीक है। और ये 40 परसेंट किसके बराबर होगा, ये एक हज़ार के बराबर होगा। मतलब समझें, एक हज़ार मैंने मान लिया तो 60 परसेंट जो है वो दो, इससे 200 वोट ही तो ज़्यादा पाया है। अगर हम इसको 1000 मान लेंगे तो इसको हम 1200 कहेंगे। अगर ये 300 वोट से जीता होता तो हम इसको 1000 मानते, इसको 1300 कहते। कुल मिला के कहने का मतलब है परसेंटेज का डिफरेंस निकालिए, कितना आया 20 परसेंट, और वोटों का डिफरेंस कितना आया 200 वोट, ठीक है, ये इसके बराबर है। तो एक परसेंट बराबर दो सौ बटा बीस, बीस दहाम, ठीक है, और हंड्रेड परसेंट बराबर एक हज़ार, ये एक हज़ार कुल वोट हो गए आपके, कुल वोट या मत जो भी कह दीजिए आप, ठीक है। मैंने एक हज़ार माना था, खैर आंसर भी एक ही हज़ार आ गया। अच्छा, अब इसी चीज़ का शॉर्ट ट्रिक क्या हो गया, सिंपल सा, जो साठ परसेंट है, साठ परसेंट है तो जो हारा है वो कितना पाया होगा, चालीस परसेंट पाया होगा। दोनों का जो डिफरेंस है ना, वही जो वोट है 200 वोट उसके बराबर होगा। इसको बाकी आगे ऐसे सॉल्व कर लेंगे। तो बोला तो चुनाव में कुल कितने वोट डाले गए, तो कुल कितने वोट डाले गए, एक हज़ार वोट, वोट तो पड़ा ही, लेकिन सत्तर वोट जो अवैध हुआ था वो भी तो डाला गया था।
कुल कितने वोट डाले गए? एक हज़ार सत्तर। अगर पूछता कुल कितने वैध वोट डाले गए, अगर वो पूछता कि कुल कितने वैध वोट डाले गए तो आंसर होता एक हज़ार। लेकिन पूछा है कि कुल कितने वोट डाले गए तो कुल में तो वैध और अवैध दोनों आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा एक हज़ार सत्तर। आपके ऑप्शन में ना एक हज़ार भी होगा, एक हज़ार सत्तर भी होगा, और आप एक हज़ार निकाल के फटे से मार के चले आएंगे, कहेंगे मेरा तो सही है, है ना, तो वो गलत हो जाएगा। तो ये आपका बेसिक था, ये मैंने आपको समझाया कि एक हज़ार मान लो और उसको बढ़ा दो उतना ही, तभी तो उतने वोट से जीतेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चीनी और पानी के 40 लीटर मिश्रण में 25% चीनी है। तो चीनी मतलब शुगर, हम चीनी को एस लिखेंगे, शुगर प्लस वाटर, वाटर मतलब पानी। इसका मिश्रण जो है वो कितना है, 40 लीटर है। ठीक है भाई। अब इस मिश्रण में 25% चीनी है, मतलब जो 40 लीटर मिश्रण है उसमें 25% चीनी है, ऐसे होगा। हम इसको एक बटा चार लिख सकते हैं और ये कट गया, तो मतलब दस परसेंट, सॉरी, दस लीटर चीनी है, यही तो निकला। 25% चीनी है तो 40 का 25% मतलब 10 लीटर चीनी है, क्योंकि मिश्रण में घुला हुआ है। अब कह रहा है यदि मिश्रण में 10 लीटर पानी और मिला दिया जाए, देखिए मिश्रण आपके पास कितना है, इन दोनों को जब जोड़ दिया तो ये मिश्रण हो गया। मिश्रण आपके पास कितना था, 40, उसमें 10 लीटर पानी और मिला दिया, अब आपके पास मिश्रण कितना हो गया, 50 लीटर हो गया। हो गया कि नहीं? अब कह रहा है 50 लीटर आपका मिश्रण हो गया, तो नए मिश्रण में, ये नया मिश्रण हो गया आपका, चीनी का प्रतिशत बताइए। तो चीनी कितना है आपका, चीनी 10 है, और नया मिश्रण कितना है, 50 है। प्रतिशत निकालने के लिए हमेशा हम गुणा करते हैं, ये हो गया 2 और ये हो गया 20। तो नए मिश्रण में चीनी का प्रतिशत कितना है, 20 है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए ये अपना अगला क्वेश्चन है, पिछले टाइप के ऊपर ही है लेकिन ये थोड़ा अलग है। ठीक है, चीनी और पानी के 40 लीटर मिश्रण में 25% चीनी है। ये मिश्रण हो गया आपका चीनी और पानी का 40 लीटर का, 25% चीनी है, इसमें 25% चीनी है, तो 40 का 25 पिछली बार भी वही था, परसेंट हट परसेंट हटाएंगे बटे में 100 आएगा, ये 4 से कट गया और ये मतलब 10 लीटर आपका चीनी है। अगर 10 लीटर चीनी है तो पानी कितना होगा, शुगर जो है आपका 10 लीटर है, तो वाटर कितना होगा, 40 में से 10 घटा देंगे तो 30 लीटर होगा। ठीक है, कह रहा है मिश्रण में कितना पानी और मिला दिया जाए। ठीक है, कि नए मिश्रण में चीनी का प्रतिशत 20 परसेंट हो जाए। तो शुगर आपका 10 है और ये आपका 30 है, ठीक है। वाटर कितना पानी और मिला दिया है, मैंने कहा कि एक्स लीटर पानी और मिला दिया जाए तो क्या होता है, जब पानी मिला देते हैं तो क्या होता है, मिश्रण में चीनी का प्रतिशत 20 परसेंट हो गया। ये कितना हो गया, 20 परसेंट हो गया, तो परसेंट से परसेंट कट जाएगा नीचे। जब ये भी मिश्रण है, अगर चीनी 20 परसेंट हो गया तो नीचे पानी कितना होगा, 80 होगा। बात समझ में आई कि नहीं? क्वेश्चन को फिर से देखिएगा। मिश्रण 40 लीटर है, 25 परसेंट चीनी था तो 10 लीटर आ गया। चीनी आपका 10 लीटर है तो पानी 30 लीटर होगा। ये 10 लीटर चीनी और ये पानी 30 था। उसने कहा कि कुछ पानी और मिला दिया गया, कितना पानी और मिलाया गया, हमने कहा एक्स पानी और मिला दिया गया, एक्स लीटर, तो चीनी कितना हो गया, 20 परसेंट हो गया। अगर चीनी 20 परसेंट हो गया तो ये 100 परसेंट कैसे होगा, नीचे क्या होगा, 80 होगा, ठीक है। तो अब यहाँ से हम सॉल्व कर लेंगे तो ये चार हो गया और यहाँ से फिर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, ये इधर आएगा तो 40 हो गया और ये हो गया आपका इधर 30 प्लस एक्स, तो 30 इधर आएगा तो आपका x इक्वल टू क्या हो गया, 10 लीटर। 10 लीटर पानी और मिलाया जाएगा तो चीनी का प्रतिशत 20 परसेंट हो जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसका टाइप भी अलग है, अगर प्रैक्टिस आपकी छूट गई तो फिर एग्जाम में भूल जाएंगे कि कैसे करना था। चलिए ये देखिए अगले टाइप पे चलते हैं। एक ऑफिस में 70 परसेंट कर्मचारी चाय पीते हैं, पैंसठ परसेंट कॉफ़ी पीते हैं, प्रत्येक कर्मचारी कुछ ना कुछ अथवा दोनों पीता है। यदि कुल 500 कर्मचारी हैं तो दोनों पीने वालों की संख्या क्या है? दोनों पीने वालों की संख्या क्या है अगर कुल कर्मचारी 500 है? स्टूडेंट्स आप लोग देख रहे हो, एक छोटा सा ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लग रहा है, तरीका अच्छा लग रहा है, बेसिक तरीके से पढ़ा रहा हूँ और देख रहे हैं बहुत शॉर्ट में भी पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि बहुत लेंदी पढ़ा रहा हूँ, तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। क्यों? आपके ऐसे भी बहुत से दोस्त होंगे जिनको मैथ्स से सच में डर लगता होगा और वो मैथ्स सीखना चाहते हैं ताकि रेलवे में सिलेक्शन ले पाए, ठीक है ना। तो अगर इससे किसी की हेल्प हो जाती है तो मेरा पढ़ाने का मकसद सिर्फ इतना है, दूर दूर गांव में, देहात में जिनके पास सुविधा नहीं है, वो अच्छी कोचिंग नहीं देख पा रहे हैं, पेड पेड कोर्स नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, तो वो यहाँ से पढ़ें, बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, उनको बिल्कुल समझ में आएगा। बस नोट्स अपना प्रॉपर बनाते चलें। मैं जो पढ़ा रहा हूँ अगले दिन का मेरा लेक्चर देखने से पहले पिछले वाले क्वेश्चन को आप रिवीजन कर लें। मैं एक चैप्टर में कम से कम चालीस पचास क्वेश्चन कराऊंगा आपको, और हर टाइप के क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। आपका रेलवे से बाहर, इसमें से बाहर कुछ नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका अगला क्वेश्चन है। एक, एक ऑफिस में सत्तर परसेंट कर्मचारी चाय पीते हैं, पैंसठ परसेंट कर्मचारी कॉफ़ी पीते हैं। प्रत्येक कर्मचारी कुछ ना कुछ अथवा दोनों पीता है। यदि कुल पाँच सौ कर्मचारी हैं तो दोनों पीने वालों की संख्या क्या है? ठीक है, देखते हैं। चाय जो पी रहे हैं वो आपके पी रहे हैं सेवेंटी परसेंट, और जो कॉफ़ी पी रहे हैं वो पी रहे हैं आपके पैंसठ परसेंट। ठीक है, इनको अगर हम जोड़ लें तो ये आ गया एक सौ पैंतीस परसेंट। कोई भी चीज़ जो होता है वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। तो यहाँ जो पैंतीस निकल के आया है वो दोनों पीने वालों की संख्या प्रतिशत ही है। तो दोनों पीने वालों का प्रतिशत जो है वो कितना है, पैंतीस परसेंट है। तो पूछ रहा है यदि कुल पाँच सौ कर्मचारी हैं तो दोनों पीने वालों की संख्या क्या है। तो कर्मचारी कितने हैं आपके पाँच सौ, और दोनों पीने वालों का प्रतिशत कितना है पैंतीस परसेंट। हम पाँच सौ का पैंतीस परसेंट निकाल लेंगे, है ना। तो आपका ये आंसर आ गया, जीरो से जीरो कट गया, एक सौ पचहत्तर लोग हैं जो कि दोनों पीते हैं। ठीक है, एक सौ पचहत्तर लोग हैं। चलिए चुनाव पर आधारित कुछ और प्रश्न हम हल करते हैं। ठीक है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे। हारने वाले उम्मीदवार ने अड़तीस परसेंट मत प्राप्त किए तथा वह पंद्रह सौ साठ मतों से हार गया। कुल मतों की संख्या बताइए। अच्छा, ये फर्स्ट कैंडिडेट था और ये एक सेकंड है। जो हारा है वो पाया है बत्तीस परसेंट वोट। ठीक है, तो जो जीता होगा वो कितना पाया होगा? जो जीता होगा वो बत्तीस, अड़तीस है, सॉरी अड़तीस परसेंट वोट है। तो जो जीता होगा वो पच्चीस, अड़तीस दो चालीस साठ, बासठ परसेंट ये पाया होगा। ठीक है, तो जो जीता है वो बासठ परसेंट वोट पाया है और जो हारा है वो अड़तीस परसेंट वोट पाया है। यहाँ पे समझिएगा, और कितने वोट से हारा है? पंद्रह सौ साठ वोट से हार गया ये पंद्रह सौ साठ। तो ये जीता कितने वोट से होगा? पंद्रह सौ साठ वोट से ये जीता है, या आप बोलिए पंद्रह सौ साठ वोट से ये हारा है, बात तो बराबर है। तो हम इनके बीच का डिफरेंस निकाल लेते हैं। ठीक है, कितना आएगा?
चौबीस आ गया, चौबीस परसेंट है ना, चौबीस परसेंट आया। तो ये जो चौबीस परसेंट है, इनके बीच का जो अंतर है वही तो ये अंतर है, मतलब ये इसके बराबर है पंद्रह सौ साठ के। तो बोल रहा है कुल मतों की संख्या क्या है, तो कुल मतों की संख्या मतलब एक परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ साठ अपॉन चौबीस। और जब कुल हंड्रेड, जब कुल की बात करेंगे टोटल, तो हम हंड्रेड परसेंट निकालते हैं। हंड्रेड का मल्टीप्लाई इधर करेंगे और हंड्रेड का इधर भी करेंगे, अपॉन ट्वेंटी फोर इंटू हंड्रेड। तो भाई गुणा भाग आप लोग ज़्यादा तेज करते होंगे, मेरी थोड़ी स्लो है, बच्चों की तरह काटता हूँ। दो एक कम दो, दो दूनी चार और दो पाँच छः दस, ठीक है। बारह एक कम बारह, बारह तिहाई छत्तीस और जीरो, कितना हो गया तेरह पच्चीस पैंसठ और एक दो दो जीरो, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है ना। तो कुल मतों की संख्या कितनी है, पैंसठ सौ है। समझ में आ गया होगा। अगर मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ, मेरी स्पीड स्लो है, तो आप अपने यूट्यूब के सेटिंग में जाके स्पीड को थोड़ा सा फास्ट कर सकते हैं, जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। और जिनको ठीक लग रहा है वो नॉर्मल पे देखें। एक चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार ने 67.5 परसेंट मत प्राप्त किया और वह 2800 मतों से विजयी हुआ। अच्छा, ये जो फर्स्ट कैंडिडेट है वो पाता है 67.5 परसेंट, ठीक है, ये फर्स्ट कैंडिडेट है। जो सेकंड है वो कितना पाया भाई, जो जीता है वो इतना पाया है, तो जो हारा है वो कितना पाया होगा, पॉइंट फाइव सिक्सटी एट हो जाएगा और दो जोड़ेंगे तो सत्तर, बत्तीस दशमलव पाँच परसेंट, ये तो होगा, है ना। हम्म, तो जो हारा है वो इतना पाया है। अब कह रहा है अट्ठाईस सौ मतों से विजयी हो गया, तो ये अट्ठाईस सौ मतों से विजयी हो गया या ये अट्ठाईस सौ मतों से हार गया, बात तो बराबर ही है। तो हम कहेंगे इनके बीच का जो अंतर है कितना है, ये तो घट गया, पाँच में से सात में से दो गया पाँच और छः में से तीन गया तीन, पैंतीस परसेंट जो है वही आपका कितना है, अट्ठाईस सौ के बराबर है। ये बात समझ में आ रही है ना। अब कह रहा है कि हारने वाले उम्मीदवार को कितने मत प्राप्त हुए, हारने वाले को, हारने वाले को percentage कितना है, बत्तीस दशमलव पाँच परसेंट है। हमने क्या निकाल लिया, पैंतीस परसेंट इसके बराबर है। हम यहाँ से एक परसेंट करेंगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठाईस सौ पैंतीस, ठीक है। अब हमें हंड्रेड परसेंट नहीं निकालना है, क्योंकि यहाँ पे ये नहीं पूछ रहा है कुल कितने वोट हैं। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे पूछ रहा है कि हारने वाले उम्मीदवार को कितना वोट मिला है। तो हम हारने वाले को कितना मिला है, थर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट, तो हम दोनों तरफ इतने का ही गुणा कर देंगे, ठीक है ना। हाँ, तो हम इतने का ही दोनों तरफ गुणा कर देंगे। तो ये हारने वाले को मिला है, या आप एक काम और कर सकते हैं, पहले इसका हंड्रेड परसेंट निकाल लीजिए, वो इजी रहेगा आपको। तो इसका हंड्रेड परसेंट आपका कितना हो गया, पहले कुल वोट निकाल लीजिए, दोनों तरीके से आपका आंसर आएगा, ठीक है ना। ये हो गया आपका हंड्रेड परसेंट। तो अब कितना ही काट लीजिए आप, पाँच सते पैंतीस, पचहम पच्चीस, पाँच छः तीस, ठीक है, और सात अठे छप्पन, कितना आ गया, आठ जीरो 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 जीरो, इतना ही तो आया, कोई गलत तो नहीं है, देख लेना जीरो जीरो का गड़बड़ हो तो। पाँच सते पैंतीस और ये कट गया, हम्म ठीक है। तो कितना आ गया आपका, कुछ गड़बड़ है, पाँच सते पैंतीस पच्चीस, हाँ ठीक है, एक जीरो हट जाएगा आपका, ठीक है ना। आठ हज़ार वोट हैं, कुल आठ हज़ार वोट हैं, ठीक है। तो अब हारने वाले को कितना मिला है, तो भाई आठ हज़ार वोट हैं कुल, हारने वाले को मिला है बत्तीस दशमलव पाँच परसेंट। हमने ये ऐसे कर लिया, ठीक है। अच्छा, बत्तीस दशमलव पाँच परसेंट है ना। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, चलिए इसको अगर आप percentage हटाएंगे फिर वैसे ही एक हज़ार से आप करोगे, वो चीज़ तो आपका हो गया, ठीक है ना। एक बटे आठ की वैल्यू मैंने कितनी बताई थी, बारह दशमलव पाँच होती है, होती है। दो बटे आठ की वैल्यू कितनी बताई थी, तीन बटे आठ, बात है छत्तीस, नहीं ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आपका हो गया आठ हज़ार गुणे three two five upon one zero zero zero, सब पाँच से कट रहा है, काट देते हैं, ठीक है। कितना आ गया आपका, आठ पंच चालीस, आठ दूनी सोलह, चार बीस, आठ एक चौबीस और छब्बीस। तो हारने वाले को कितना वोट मिला, छब्बीस सौ वोट मिला है, ठीक है ना। ये आपका आंसर हो गया।
यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान तरीके से बता रहा हूँ, कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कुछ भी दिक्कत हो, आपको पढ़ने में नहीं समझ में आ रहा हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ए की आय बी की आय का 120% और सी की आय का 80% है, तो ए बी और सी के आय का अनुपात क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और स्टूडेंट्स कहाँ पे गड़बड़ करते हैं, वो रेशियो नहीं बना पाते हैं इस चीज़ का। जैसे ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। तो वो कह रहा है ए की आय जो है बी की आय का 120% है, ठीक है। तो अगर हम इसको बीस सौ मान लें, बी का, है ना, बी की आय का 120% है, तो मतलब ये 120 हो गया, ठीक है। ए की आय बी की आय का 120% है, 100, तो ये 120, और सी की आय का 80% है। अब यहाँ पे कौन सी वैल्यू हो, इसकी आय का 80% इसके बराबर हो। मेरी बात को समझिएगा, सी की जो वैल्यू होगी, इसकी जो आय है इसका 80% 120 के बराबर हो, मतलब ए की जो आय है वो सी की आय अभी नहीं पता, हम एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पे ज़रा देखिएगा, एक्स सी की आय का, सी की आय का 80% ए की आय है, मतलब यही तो कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन की लैंग्वेज को अगर समझ गए तो आप क्वेश्चन करना जान जाएंगे। बी सौ मान लिया तो ए कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। अब मेन चीज़ फंसने वाली बात यहाँ पे थी कि ए जो है सी, सी की आय का 80% है, तो सी का आय नहीं पता है तो सी की आय को एक्स मान लेते हैं, तो एक्स का 80% और ए की आय कितनी है वो 120 है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, x equal to one twenty into hundred upon eighty, ठीक है। तो यहाँ से आप काट लीजिए, जीरो जीरो चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह और दो से दो पाँच दस और पाँच तिहाई पंद्रह। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई भाई 150। तो रेशियो, रेशियो में क्या है, अब इसको जो सारे नंबर को काट दीजिए, देखिए जीरो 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 कट गया आपका, और ये कट रहा है क्या, किसी से कटेगा, तो बारह रेशियो दस रेशियो पंद्रह, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया।
अब ये कटेगा नहीं, तीन से कटेगा तो ये कटेगा, ये नहीं कटेगा, पाँच से ये दोनों कटेंगे, ये नहीं कटेगा, तो अब ये नहीं कटेगा, बस यही आपका आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। किसी भिन्न के अंश में चालीस, एक सौ चालीस परसेंट की वृद्धि करने पर हर में एक सौ हर में एक सौ पचास परसेंट की वृद्धि करने पर नया भिन्न चार बटा पंद्रह है तो प्रारंभिक भिन्न बताइए। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं एग्जाम में, ठीक है। बच्चा बस समझ नहीं पाता है। अंश बटा हर, हम जानते हैं ऊपर वाला अंश होता है और नीचे वाला हर होता है, ठीक है। इसमें 140 परसेंट की वृद्धि, देखिए अंश जो है ना वो अपने आप में 100 परसेंट है और जो हर है वो भी अपने आप में 100 परसेंट है। तो जब ये 100 परसेंट है उसमें 140 परसेंट की वृद्धि कर रहे हैं, मतलब 100 में, तो कितना हो जाएगा, 240 हो जाएगा, ठीक है। और हर में 150 परसेंट की वृद्धि कर रहे हैं तो 100 वो अपने आप में है और 150 परसेंट की मतलब 250 हो जाएगा। तो नया भिन्न कितना बनता है, चार बटे पंद्रह बनता है। बस अब सॉल्व कर लीजिए इसको, चार एकम चार, चार छंग चौबीस, पाँच तिहाई पंद्रह, पचहम पच्चीस, ठीक है। ऐसे ऐसे हम काट सकते हैं, ऐसे ऐसे काट सकते हैं, लेकिन इसको इसको नहीं काट सकते। यहाँ पे किसी को दिक्कत हो तो बताइएगा। अब हम लाइव तो पढ़ाते ही नहीं है, सर कहते हैं बताइएगा बताइएगा, कैसे बताइएगा, है ना। कमेंट सेक्शन में आप लिख के बताइएगा कि इस क्वेश्चन में आपको दिक्कत हुई है, क्वेश्चन नंबर डाल दिया है इसलिए मैंने, ठीक है, मैं आपको फिर बता दूंगा। तो यहाँ से आपका हो गया six x upon five y बराबर एक बटा तीन। तो x और y को वैसे ही रहने देते हैं क्योंकि हमें प्रारंभिक मान जानना है। तो x upon y equal to कितना हो जाएगा, फाइव इधर आएगा तो ऊपर हो गया फाइव और सिक्स नीचे आएगा, सिक्स इंटू थ्री कितना हो गया, पाँच बटे अट्ठारह, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया पाँच बटे अट्ठारह। अच्छा, इसके बाद मैं आपको जो शुरू में मैंने दो क्वेश्चन बताए थे, है ना, जिसको मैंने direct value one by eight रख दिया था, उसको मैंने कैसे रखा, और भी कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यू हैं जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, उसको मैं अभी बता रहा हूँ, सारे इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ को उसको आज बता दे रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, और कल उस बेस पे मैं आपको कई सारे क्वेश्चन कराऊंगा। अभी percentage में बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन बाकी हैं जो कराने बाकी हैं, ठीक है ना, तो मैं कल कराऊंगा। और अभी मैं आपको सारे वो बताने जा रहा हूँ जो आपको याद करने होंगे, उसका और कोई रास्ता नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू है, बहुत जगह यूज़ हुआ है, बहुत जगह।
एक बटा चौबीस किसके बराबर होता है? फोर पॉइंट सिक्स परसेंट के बराबर होता है। अब अगर हमें कह दिया जाए कि eight point three two percent किसके बराबर होता है, तो हम देख रहे हैं चार दूनी आठ, सोलह दूनी बत्तीस, मतलब इसमें दो का गुणा किया गया है तो हम इधर भी दो का गुणा कर ले, दो बटा चौबीस, और ये कट जाएगा तो क्या आ जाएगा, दो एक कम दो और ये बारह, मतलब एक बटा बारह की वैल्यू कितनी हो गई, आठ सही तीन, आठ दशमलव तीन दो परसेंट। ऐसे ही eighty three point three three percent आपका कितना होता है, फिफ्टी पाँच बटा छः। आठ दशमलव तीन तीन परसेंट किसके बराबर होता है, एक बटा बारह के। इक्यासी दशमलव इक्यासी नौ बटा ग्यारह के, चौवन दशमलव चौवन छः बटा ग्यारह के। कल मैं इस पे आधारित बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको कराऊंगा और वो देखने के बाद आप कहेंगे कि हाँ इसको याद करना तो ज़रूरी है, ऐसे चाहे वैसे करना पड़ेगा आपको। ठीक है, आज की क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं। कल मैं फिर मिलूँगा अपने इसी चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए, और आप लोग चैनल को like and subscribe and share ज़रूर करिए उन सारे बच्चों के साथ जिनको बहुत ज़रूरत है बेसिक से मैथ सीखने की। मैं हमेशा कह रहा हूँ, मैं बेसिक से पढ़ा रहा हूँ। एक चीज़ और जान लीजिए, पेपर में, एग्ज़ाम में कभी भी आपको ट्रिक नहीं याद रहती है। आप हमेशा जो बचपन से सीखते आए हैं, जिसमें आप मजबूत हैं, वही आपको एग्ज़ाम टाइम में आएगा, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में प्रेशर रहता है और आप हमेशा उसी चीज़ को करेंगे जिसका आपको बचपन से आदत है। तो इसलिए मैं बेसिक सिखा रहा हूँ ट्रिक सीखने के लिए। जैसे ही आप बेसिक सीख लोगे और उस पर आपकी पकड़ हो जाएगी, प्रैक्टिस कर लेंगे, तो ये बेसिक्स ही आपका ट्रिक बन जाएगा। आप एक दो स्टेप को अपने आप छोड़ के सीधा तीसरा स्टेप लिख लेंगे, मल्टीप्लिकेशन, वो सारी चीज़ें मन में कर लेंगे, है ना। तो कुल मिला के ट्रिक जैसा बहुत से वीडियो मिलेंगे जिसमें आप ट्रिक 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 देखेंगे, आपको बड़ा पसंद आएगा कि हाँ यार ये तो बहुत अच्छा है, ट्रिक ट्रिक बता रही तो इतना बड़ा क्वेश्चन ट्रिक से सॉल्व हो गया। लेकिन क्या वो क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो आप ट्रिक से कर लेते हैं? खुद से पूछिएगा, क्या सच में कर लेते हैं? नहीं, आपको क्वेश्चन को पढ़ना समझना आना चाहिए, वो क्या कह रहा है और आपको क्या हल करना है। ठीक है, ठीक है, नमस्कार, कल फिर मिलेंगे।